किसान साथियों नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कपास की फसल में होने वाले लाल कीट के बारे में। कपास की फसल में कई बार बहुत ज़्यादा लाल कीट हो जाते हैं, तो क्या ये कपास की फसल को नुकसान पहुंचाते हैं? अगर नुकसान पहुंचाते हैं तो ये किस तरह से नुकसान पहुंचाते हैं और इसके नियंत्रण के क्या उपाय हो सकते हैं, तो सारी चर्चाएँ आज के इस वीडियो में हम करेंगे। किसान साथियों, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो रेड कॉटन बग है, लाल कीट, ये बहुत अधिक संख्या में हो गए हैं और इस कपास की फसल को नुकसान भी पहुँचा रहे हैं। तो ये कपास की फसल में जो बीज होते हैं इनको खाते हैं और जो रुई रेशे हैं इनको भी ये इसका रस चूस करके इसको प्रभावित करते हैं, इसकी गुणवत्ता को प्रभावित करते हैं, जिसके कारण रुई में दाग हो जाते हैं और जो भाव मिलने चाहिए होते हैं वो कई बार हमें नहीं मिल पाते हैं। और इसके अलावा जो रुई के या कपास के टिंडे हैं, ये टिंडे भी समय से पहले ही फट जाते हैं, जिसके कारण इसमें उच्च क्वालिटी की जो रुई होनी चाहिए वो नहीं हो पाती है। और कई बार इसके जो बीज है इनको खा कर के ये इनको सड़ा देते हैं और सड़ने के कारण जो बीज है अंकुरण में, यानी जो बीज बोने के लिए काम में लिए जाते हैं इसमें अंकुरण नहीं होना हो पाता है, जिसके कारण ये बोने के काम में नहीं आते हैं। और टिंडे सड़ने के कारण फसल की पैदावार पर भी काफ़ी ज़्यादा असर पड़ता है, उत्पादन काफ़ी कम होता है। तो ये काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं, लेकिन हम कई बार इसको इग्नोर कर देते हैं, क्योंकि ये जब होते हैं उस समय कपास के फटने की अवस्था होती है और कपास फटने की अवस्था के समय हम सोचते हैं इसमें अब कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन ये कई बार बहुत अधिक संख्या में हो जाते हैं रेड कॉटन बग। तो इसका नियंत्रण भी ज़रूरी होता है। अगर इसका आप नियंत्रण करना चाहते हैं तो जैसे नीम तेल होता है, अगर कम संख्या में है तो आप नीम तेल डाल करके और नीम तेल का छिड़काव कर सकते हैं। नीम तेल के छिड़काव से भी काफ़ी अधिक प्रभावी है, जो इनके नीम तेल के छिड़काव से ये ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन कई बार बहुत अधिक संख्या में होने पर रासायनिक नियंत्रण की आवश्यकता रहती है। तो आप रासायनिक नियंत्रण करना चाहते हैं इस समय तो आप इसमें फास्फामिडोन चालीस परसेंट एस एल जो 600 सौ एम एल प्रति हेक्टेयर के हिसाब से डालना होता है। मैं आपको तीन चार तरह की दवाएं बता देता हूं जो आपके पास में उपलब्ध हो वो आप काम में ले सकते हैं। इनमें से एक तरह की दवा ही काम में लेना है।